हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. Geography के फ्यू मिनट सीरीज में पिछले कुछ हफ्तों से हम एक स्पेशल टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, World Climate Types. आज इसका चौथा लेक्चर है। ऑलरेडी हम तीन टॉपिक्स को डिस्कस कर चुके हैं। आज का हमारा टॉपिक है hot desert and mid latitude desert climate. Idea बहुत सिंपल है दोस्तों, हर हफ्ते हम एक एक क्लाइमेट टाइप का कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे so that by the time you reach your prelims ये कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाए। चलिए क्विकली अपना टॉपिक शुरू करते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली अगर आप ये डार्क रीजन्स देखो तो ये हॉट डेजर्ट्स को डिपिक्ट करते हैं, राइट। तो हमारा पहला टॉपिक है हॉट डेजर्ट्स। इसको मैं लैटिट्यूड की टर्म्स में दिखाऊं तो हमने पहले भी पढ़ा है पहले तीन लेक्चर्स में कि 0 से 10 डिग्री लैटिट्यूड में इक्वेटोरियल क्लाइमेट होता है। जैसे जैसे आप लैटिट्यूड्स बदलते जाओगे, फॉर एग्जांपल 10 से 30 डिग्री, थर्टी से 45 डिग्री, तो हर एक सेट ऑफ लैटिट्यूड में जैसे जैसे आप कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न से वेस्टर्न मार्जिन की तरफ जाओगे क्लाइमेट टाइप बदलेगा। फॉर एग्जाम्पल कॉन्टिनेंट्स के ईस्टर्न मार्जिन पे आप देखोगे मानसून टाइप क्लाइमेट होता है, जो हम विद इक्वेटोरियल क्लाइमेट डिस्कस कर चुके हैं। और आप वेस्ट की तरफ जाओगे in the middle of the continent तो आपका सूडान टाइप का क्लाइमेट होगा। अब जब आप कॉन्टिनेंट की वेस्टर्न मार्जिन पे आओगे, राइट, वहां पे होगा हॉट डेजर्ट, जो आज हम डिस्कस करेंगे। हम सूडान टाइप भी ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो हॉट डेजर्ट वेस्टर्न मार्जिन आप याद रखिएगा। अब आप कॉन्टिनेंट्स के वेस्ट में देखिए, क्या आपको यहाँ पे वेस्टर्न मार्जिन पे डेजर्ट्स दिख रहे हैं? सो, हमें समझना है कि ये हॉट डेजर्ट्स यहाँ पे क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे गलती क्या होती है, हम सब हॉट डेजर्ट्स पढ़ लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे रीजन्स हैं जहां पे कुछ ऐसी कंडीशंस बनती हैं जो कि मिड लैटिट्यूड में एग्जिस्ट करती हैं बियॉन्ड द ट्रॉपिक्स, की यहां पर भी आपको कुछ स्पेसिफिक डेजर्ट्स मिलते हैं। तो जो आप ये ऑरेंज रीजन देख रहे हैं, गोबी डेजर्ट, पैटागोनिया डेजर्ट, ये आपके मिड लैटिट्यूड डेजर्ट्स हैं। तो हमें हॉट डेजर्ट्स की कंडीशन भी पढ़नी है और हमें मिड लैटिट्यूड की कंडीशन भी पढ़नी है, मिड लैटिट्यूड डेजर्ट्स की कंडीशन। इंपॉर्टेंट चीज क्या है, कीवर्ड क्या है यहाँ पे, देखिए डेजर्ट की जब भी हम बात करेंगे हमें ये पता है कि डेजर्ट्स में हमेशा ही क्या होगी, रेनफॉल की स्कार्सिटी होगी। तो हमें बेसिकली वो कंडीशन ढूंढनी है जिसकी वजह से इन रीजन्स में रेनफॉल कम होती है। याद रखिएगा हर कंडीशन जो आप देखेंगे वो कंडीशन इसी चीज को डिपिक्ट करेगी कि वहां पे रेनफॉल की स्कार्सिटी है। Let's start. सबसे पहले हॉट डेजर्ट्स की बात करते हैं, ठीक है। मैं आपको सहारा डेजर्ट के एग्जाम्पल से बताती हूँ। सो जीरो डिग्री लैटिट्यूड है ये, zero degree as in equator, this is your thirty degree latitude, right. तो ये कहते हैं हॉट डेजर्ट्स यहाँ पे क्यों एग्जिस्ट कर रहे हैं, because ये रीजन के पास जो है सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है। तो सहारा डेजर्ट का एग्जाम्पल लेते हैं कि सहारा डेजर्ट के आसपास जो है सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है। अब आपने प्रेशर बेल्ट्स पढ़ी हैं, अगर आप देखें थर्टी डिग्री के आसपास कौन सी प्रेशर बेल्ट है, sub tropical high pressure belt. So basically keyword है यहाँ पे आपका हाई प्रेशर, ठीक है। ध्यान से सुनना, जब भी आपकी राइट, जब भी आपका वार्म एयर होगी, वार्म एयर बीइंग लाइटर हमेशा ऊपर की तरफ जाएगी, इट विल राइज, और राइज करके इवेंचुअली ये बादल बनाती है और यहाँ पे रेनफॉल होती है, राइट। वार्म एयर पे आपको पता है हमेशा लो प्रेशर होता है। इसके कंपैरिजन में, राइट, जहां भी हाई प्रेशर होगा वहां पे एयर बीइंग डेंसर हमेशा ही डिसेंड करती है, राइट। तो बेसिकली जहां भी आपकी राइजिंग एयर इफेक्ट होगा वहां पे हमेशा क्या होगी, रेनफॉल होगी। लेकिन जहां भी आपका डिसेंडिंग एयर इफेक्ट होगा वहां पे रेनफॉल जो है बहुत ज्यादा स्कैंटी होगी। तो होता क्या है, जहां भी हाई प्रेशर होता है एयर बीइंग डेंसर हमेशा सिंक करेगी, तो वहां पे राइजिंग एयर इफेक्ट बनेगा ही नहीं, सो बेसिकली वहां रेनफॉल ही नहीं होगी। तो याद रखिएगा, बिकॉज ये रीजन सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट के पास लाई करता है, यहाँ पे राइजिंग एयर की कंडीशन बनती ही नहीं है, डिसेंडिंग एयर हाई प्रेशर की कंडीशन बनती है, दैट इज वाई यहाँ पे रेनफॉल बहुत ज्यादा कम होती है। अब मैं आपको यहाँ पे एक सिंपल सी चीज बताती हूँ। कभी-कभी हमसे पूछा जाता है कि ऐसा क्यों है कि जहाँ पे कोल्ड एयर होती है वहाँ पे हाई प्रेशर बनता है, जहाँ पे वार्म एयर होती है वहाँ पे लो प्रेशर बनता है। मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाती हूँ। कोल्ड एयर से बेसिक लेते हैं तो कोल्ड एयर में क्या है, सामान एक दूसरे के साथ है, मॉलिक्यूल्स जो एक दूसरे के काफ़ी आसपास होते हैं, काफ़ी पास होते हैं, एक दूसरे पे बहुत ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट करते हैं और एयर भी हर तरफ से इन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट करती है। अब मान लीजिए किसी भी चीज़ को आपने वार्म कर लिया, मान लीजिए इस एयर को ही आपने हीट कर लिया, वार्म कर लिया, तो इनके मॉलिक्यूल्स एक्सपैंड हो जाते हैं, इनकी टेंडेंसी हो जाती है एक दूसरे से दूर जाने की, तो जितना दूर जाएंगे प्रेशर भी कम होता जाएगा, इसीलिए वार्म एयर में हमेशा लो प्रेशर होता है। ठीक है, याद रहेगा। But the point to remember here is, कभी भी हाई प्रेशर कंडीशन होगी, एयर डिसेंड करेगी, राइजिंग एयर कंडीशन नहीं बनेगी, बादल नहीं बनेंगे, रेनफॉल नहीं होगी। तो ये थी आपकी पहली कंडीशन की हॉट डेजर्ट्स क्यों बन रहे हैं। दूसरी कंडीशन देखते हैं। दूसरी कंडीशन इज अगेन कि इन डेजर्ट्स के पास कोल्ड करंट्स पाई जाती हैं। अब देखो एग्जाम्पल भी देती हूँ मैं, मोहावे डेजर्ट के पास देखिए California current, cold current, Atacama desert के पास पेरुवियन करंट, राइट, ऑस्ट्रेलिया के पास जो ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट्स हैं वेस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट। अब आप ये सोचिए कि जहां पे भी कोल्ड करंट है वहां पे रेनफॉल स्कैंटी क्यों है। अभी अभी हमने पढ़ा है कि जहां पे भी कोल्ड एयर होगी प्रेशर हाई होगा बिकॉज मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के पास पास है, हमेशा वहां पे क्या होगा, एयर डिसेंड करेगी। और रेनफॉल के लिए क्या जरूरी है, एयर का ऊपर जाना। तो जब ये कंडीशन हुई कोल्ड एयर वाले जोन में, तो कोल्ड करंट के ऊपर की एयर भी तो कोल्ड ही होगी, तो वहां पे हमेशा जो है डिसेंडिंग एयर होगा, रेनफॉल अगेन स्कैंटी हो जाएगी। तो अगेन दो कंडीशंस आपने देख ली जिसकी वजह से रेनफॉल यहाँ पे बहुत ज्यादा कम हो रही है, लीडिंग टू हॉट डेजर्ट्स। तीसरी कंडीशन देखते हैं। अब तीसरी कंडीशन है ऑफ शोर ट्रेड विंड्स। ठीक है, अब देखिए इस जोन में आपकी जो है ट्रेड विंड्स आती हैं। ठीक है, मैं आपको दिखाती भी हूँ, राइट। आप देखिए ट्रेड विंड्स आ रही है। अब याद रखना ट्रेड विंड्स जब आएंगी, मैं आपको एक और डायग्राम से दिखाती हूँ, आपको और समझ में आएगा, राइट।
अब मान लो ट्रेड विंड्स आ रही हैं, ठीक है, ट्रेड विंड्स कहाँ से आ रही हैं? वाटर बॉडी से आ रही हैं, राइट, वाटर बॉडी से कॉन्टिनेंट्स की तरफ आ रही है। मैं आपको दिखाती भी हूँ, right, trade winds water body से कॉन्टिनेंट्स की तरफ आ रही है। अब जब ये वाटर बॉडी से आएंगी तो अपने साथ बहुत सारा मॉइस्चर लेकर आएंगी, राइट। अब होगा क्या, जब ये मॉइस्चर लेडन विंड्स आएंगी तो ईस्टर्न मार्जिन्स पे बिकॉज बहुत ज्यादा मॉइस्चर है इस एयर में, मेजॉरिटी रेनफॉल हो जाएगी। मानसून क्या होता है, रेनफॉल ही तो ज्यादा होती है, इसीलिए ईस्टर्न मार्जिन्स पे इनसे बहुत ज्यादा रेनफॉल होगी। अब मेजॉरिटी रेनफॉल तो ईस्टर्न मार्जिन पे होगी, by the time they reach the middle of the continent rainfall और कम हो जाती है। इसीलिए सूडान टाइप क्लाइमेट में आपको ग्रासलैंड्स या छोटे छोटे ट्रीज मिलते हैं। But by the time they reach the western margin, तो ये पहले ही इस जोन में अपना मेजॉरिटी जो, अ, अ, रेनफॉल है वो कर चुकी है। So by the time they reach hot desert, rainfall अपने मिनिमम पर होती है, बिकॉज फॉर हॉट डेजर्ट ये जो हवाएं हैं ये लैंड से ही उन पर आ रही हैं, बिकॉज मॉइस्चर से जब आ रही थी वो तो सारी रेनफॉल हो गई। सो लैंड से ही ऑफशोर ट्रेड विंड्स जब पहुंचती हैं इन डेजर्ट्स पे या इन रीजन्स पे, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर नहीं होता इनके पास शेड करने के लिए। अगेन क्या कंडीशन बन गई, scanty rainfall leading to hot desert, right. For example अगर मैं आपको सहारा डेजर्ट के बारे में ही बताऊं तो जो नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स हैं ये जो है लैंड से आ रही हैं और इनमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है नहीं, बिकॉज ईस्टर्न मार्जिन पे मेजॉरिटी मॉइस्चर जो है शेड हो चुका है और जो बचा था वहां पे ग्रासलैंड्स बन गए। इसीलिए आप देखते हो वेस्टर्न मार्जिन पे मिनिमल रेनफॉल जो है होती है। तो तीसरा रीजन क्या है, ऑफशोर ट्रेड विंड्स। चौथा रीजन क्या होता है, अब ध्यान से देखना, ठीक है। सो बेसिकली हम हॉट डेजर्ट्स की बात कर रहे हैं, वार्म रीजन्स की बात कर रहे हैं। वार्म रीजन्स में क्या होता है, एयर एक्सपैंड होती है, दूर दूर जाते हैं मॉलिक्यूल्स, प्रेशर क्या होता है, कम एक्सर्ट करते हैं अभी। तो यहाँ पे हमेशा क्या होगा, लो प्रेशर होगा, ठीक है। अब हवा कैसे ट्रैवल करती है, high pressure to low pressure, ठीक है। हाई प्रेशर पे क्या था, कोल्ड एयर थी, लो प्रेशर पे क्या था आपकी, वार्म एयर थी। मतलब हवा जो है हमेशा हाई टू लो प्रेशर जाएगी। अब क्योंकि ये जो डेजर्ट्स हैं ये वार्म है, हॉट है, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा लो प्रेशर रहेगा, तो इनकी टेंडेंसी क्या होगी, हर कोल्ड हाई प्रेशर वाली जगह से हवा जो है हमारी तरफ आती रहे। अब दिक्कत क्या है, कोल्ड एयर जो यहाँ पे पहुंच रही है उसकी टेंडेंसी ही नहीं है बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होल्ड करने की, जिसका रीज़न क्या है, देखो सिंपल है, जो वार्म एयर थी उसमें तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर थे, बीच में जगह बहुत थी मॉइस्चर के रहने की, कोल्ड एयर तो थी ही मॉलिक्यूल्स पास पास, तो इनकी टेंडेंसी ही नहीं होती कि बहुत ज़्यादा मॉइस्चर हो इनमें। इसलिए जब ये कम मॉइस्चर होल्ड करने वाली हवाएं यहाँ आती हैं तो ये बहुत ज़्यादा रेनफॉल कॉज ही नहीं कर पाती, जिसकी वजह से यहाँ पे हमेशा ही ड्रॉट प्रोन कंडीशंस रहती हैं। तो क्योंकि ये चारों कंडीशंस यहाँ पे एग्जिस्ट करती हैं, इस वजह से इन रीजन्स में हॉट डेजर्ट्स मिलते हैं, ठीक है जी। एंड में हम रिवाइज भी करेंगे। अब हम देखते हैं एक ट्रिविया समझते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, कभी-कभी ना हमें कंफ्यूजन होती है कि ट्रेड विंड्स तो हम समझ गए, लेकिन यहाँ वेस्टर्लीज भी तो है, राइट। आप वेस्टर्लीज देखिए, राइट, वाटर से होते हुए लैंड की तरफ जा रही है, राइट। तो अगर ये विंड्स भी एग्जिस्ट कर रही हैं तो इसके आसपास तो कुछ ना कुछ रेनफॉल होनी चाहिए। अब ध्यान दीजिएगा, वेस्टर्लीज बेसिकली डेजर्ट के पास से फ्लो ही नहीं हो रही, they are outside the desert limit. तो यहाँ पे कभी भी आप वेस्टर्लीज का रेफरेंस नहीं देंगे। आप याद रखेंगे वेस्टर्लीज यस ऑनशोर विंड्स हैं, वाटर से लैंड की तरफ जा रही है, बट जिस लैंड की तरफ ये जा रही है वो आउटसाइड द डेजर्ट लिमिट है, वो एक अलग ही लैटिट्यूड हो जाता है, राइट। हम कैटेगोरिकली यहाँ पे एक स्पेसिफिक लैटिट्यूड की बात कर रहे हैं, 10 से 30 डिग्री लैटिट्यूड की, ठीक है जी, याद रहेगा। चलिए, अब आप वेस्टर्लीज कभी भी नहीं लिखेंगे, इसीलिए मैंने ये पॉइंट आपको यहाँ बताया है। चलिए मिड लैटिट्यूड डेजर्ट्स की बात करते हैं। अब मिड लैटिट्यूड डेजर्ट्स की दो स्पेसिफिक कंडीशंस हैं। कुछ डेजर्ट्स इसलिए एग्जिस्ट करते हैं कि वो कॉन्टिनेंट्स की लीवर्ड साइड पे, राइट। आपने ओरोग्राफिक रेनफॉल सुनी है, राइट। ओरोग्राफिक रेनफॉल में क्या होता है, मान लीजिए ये एक वाटर बॉडी है, इससे कहीं आगे जाके कोई पहाड़ आता है। सो बेसिकली हवा मॉइस्चर लेडन विंड्स लेके यहाँ पे आती है। जैसे जैसे हवा ऊपर की तरफ जाएगी राइजिंग एयर इफेक्ट बनेगा, यहीं पे बादल बनेंगे, यहीं मेजॉरिटी रेनफॉल हो जाएगी। So by the time these air या this air reaches the other side of the continent, it reaches the other side of the continent, तब तक क्या होता है, रेनफॉल इस तरफ हो चुकी होती है, दूसरी तरफ के लिए बहुत ज्यादा रेनफॉल बचती ही नहीं। तो जिस तरफ बहुत ज्यादा रेनफॉल होती है उसको आप कहते हो विंडवर्ड साइड, और जिस तरफ कम रेनफॉल होती है उसको आप बोलते हो लीवर्ड साइड। सो बेसिकली ये कंडीशन पैटागोनिया डेजर्ट के लिए होती है। यहाँ पे आपके एंडीज माउंटेन्स लाई कर रहे हैं, तो जब आपकी विंड्स जो है यहाँ पे जितनी भी पहुंचती हैं, राइट, वो जो है एंडीज माउंटेन के एक तरफ रेनफॉल कर देती है। ऐसा नहीं कि बहुत रेनफॉल हो रही है, लेकिन जो भी मॉइस्चर लेडन विंड्स पहुंचती हैं यहाँ पे वो विंडवर्ड साइड पे, अ, एंडीज माउंटेन्स के रेनफॉल कर देती है। By the time they reach the other side rainfall scanty हो जाती है, स्कार्सिटी हो जाती है, जिससे क्या बनता है, पैटागोनिया डेजर्ट बनता है। तो मिड लैटिट्यूड डेजर्ट्स के लिए पहली कंडीशन क्या है, लीवर्ड साइड ऑफ कॉन्टिनेंट्स में ये डेजर्ट लाई करते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है, अगर आप देखें गोबी डेजर्ट देखें या यहाँ पे जो डेजर्ट्स हैं, ये डेजर्ट्स जो है इनका डिस्टेंस फ्रॉम द सी बहुत ज़्यादा है, राइट। तो सी से बहुत ज़्यादा डिस्टेंस होने की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल नहीं हो पाती। तो इसके लिए जो शब्द यूज होता है वो है कॉन्टिनेंटैलिटी, जिस वजह से कुछ स्पेसिफिक जगहों पे for example Gobi desert, mid latitude deserts मिलते हैं। ठीक है जी, समझ में आया। तो ये कुछ आपकी कंडीशन थी जिनकी वजह से हॉट डेजर्ट्स और मिड लैटिट्यूड डेजर्ट्स मिलते हैं। अब अगर हम रिवाइज करें तो हमने Mid-latitude desert तो अभी भी पढ़ा है, पहला क्यों कि कुछ leeward side of the continents आता है, जो कि फॉर एग्जांपल एंडीज के लीवर्ड साइड पे पैंटागोनिया डेजर्ट है। नेक्स्ट क्या है, गोबी डेजर्ट का एग्जांपल है कि उनका डिस्टेंस फ्रॉम द सी बहुत ज्यादा है। हॉट डेजर्ट में हमने क्या देखा था, राइट, ट्रेड विंड्स लैंड से आ रही हैं, ईस्टर्न मार्जिन पे मेजॉरिटी मानसून मानसून क्लाइमेट हो गया, by the time they reach the desert क्या हो जाता है, सारा मॉइस्चर खत्म हो जाता है। नेक्स्ट, ये जो है हाई प्रेशर बेल्ट के पास एग्जिस्ट करती है, हाई प्रेशर यानी डिसेंडिंग एयर, रेनफॉल की कंडीशंस बनी ही नहीं। और चौथा कोल्ड करंट्स है, again high pressure descending air effect. ठीक है जी, चलिए अब एक ना क्वेश्चन पूछा हुआ है आपसे यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ऐसा क्यों है कि hot desert western margin of continents पे ही लाई करते हैं कैटेगोरिकली एक स्पेसिफिक लैटिट्यूड में, राइट। सो इसका रीजन क्या होगा, जो हमने पहली चार कंडीशंस जो हैं पढ़ी थी। तो आप बेसिकली यहाँ पे एक कंडीशन और ऐड कर दोगे, कौन सी कंडीशन, कि डेजर्ट्स में हमेशा ही लो प्रेशर होगा because warm regions हैं, they will attract winds, right. और जो कोल्ड एयर से यहाँ आएंगी, कोल्ड एयर की टेंडेंसी है कम एयर को जो है स्टोर करने की, तो वो यहाँ पे रेनफॉल कर ही नहीं पाएंगी क्योंकि वो कम मॉइस्चर होल्ड कर रही है। ठीक है जी, तो अगर आपको ये टॉपिक आता होता तो आप इस क्वेश्चन को अब जो है सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे वेजिटेशन कैसी होगी, डेजर्ट वेजिटेशन होगी जो कि ड्रॉट रेजिस्टेंट है, जो कि कम पानी से भी जो है चल सकती है। फॉर एग्जाम्पल कैक्टस या थॉर्नी बुशेस, इनको जीरोफिटिक वेजिटेशन कहते हैं। लेकिन अब यहाँ पे एक वो स्पेसिफिक पॉइंट है कि जहां पर भी थोड़ी सी भी यहाँ पे ज्यादा रेनफॉल होगी, यहाँ पे जो ऐसे पैचेस होंगे जहां पे रेनफॉल होगी, वहां पे पाम ट्रीज उगाए जाते हैं। और क्या होता है, यहाँ पे सॉइल की सैलिनिटी बहुत ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि मेजॉरिटी जो है आपका because of the heat, because of uh, जो हीटिंग है यहाँ पे uh, आपका पानी इवेपोरेट हो जाएगा, पीछे क्या है सॉइल और उसमें जो सॉल्ट uh, कंटेंट है वो रह जाएगा। तो इस वजह से मेजॉरिटी इवेपोरेशन की वजह से यहाँ पे सॉइल में बहुत ज़्यादा सैलिनिटी मिलती है। कभी कभी क्या होता है कि इतनी ज़्यादा इवेपोरेशन हो जाती है कि सॉइल जो है बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है, उस पर बहुत ज़्यादा सॉल्ट के क्रिस्टल्स बन जाते हैं। तो ये जो हार्ड रीजन्स होते हैं इन्हें हार्ड पैंस कहते हैं, जिनको ये दो नाम भी दिए गए। तो डायरेक्ट क्वेश्चन एक बार पूछा हुआ है कि ये रीजन्स क्या होते हैं, what are bajadas and playas, तो वो क्या थे, बेसिकली हार्ड पैंस की फॉर्मेशन थे। सिमिलरली यहाँ पे सॉइल में बहुत लेस ह्यूमस होता है, क्यों? क्योंकि मेजॉरिटी मॉइस्चर तो आपका इवेपोरेट हो गया, तो जो डीकम्पोजिशन है, राइट, जो बैक्टीरिया डीकम्पोज करते हैं चीज़ों को, वो भी बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो बेसिकली ह्यूमस का भी, ऑर्गेनिक मैटर का भी डीकम्पोज होकर बहुत ज़्यादा बन ही नहीं पाता। प्लस कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो कि कुछ ऐसी कंडीशंस को अपना लेते हैं जिनसे वो पानी सेव कर सकें। फॉर एग्जांपल रूट्स बहुत लंबी होती हैं सो that काफ़ी गहराई से पानी एब्जॉर्ब हो सके, राइट। कभी कभी प्लांट्स में लीव्स होते ही नहीं, सो that जो आपका लीव से इवेपोरेट होता है पानी, जिसे आप ट्रांसपिरेशन कहते हो, वो भी कम हो जाए। और आप देखोगे फोलिएज जो है यहाँ पे नीडल शेप होती है, हेयरी होती है, वैक्सी होती है, इनकी भी टेंडेंसी क्या होती है, ये लीव से इवेपोरेशन यानी कि ट्रांसपिरेशन को कम करते हैं। ठीक है जी, चलिए यहाँ पे चार तरह की ट्राइब्स पाई जाती हैं, राइट। आपके लिए मैंने उनके एग्जाम्पल्स भी यहाँ पे जो है बताए हुए हैं। कुछ तो नोमैडिक ट्राइब है, राइट, जो कि कॉन्स्टेंटली ऑन द मूव है, राइट। ये तीन ट्राइब्स हैं जो कि आपको एग्जाम के लिए याद करनी है। I have consolidated this, इनके आप नोट्स बना लीजिए। कुछ ऐसी ट्राइब्स हैं जो कि हंटर और गैदरर्स हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल बुशमन तो आपसे यूपीएससी में पूछी भी गई है। सो ये जो कंसोलिडेशन है इनको आप जरूर याद कर लें। दो और तरह के यहाँ पे जो है लोग पाए जाते हैं, कुछ माइनिंग से भी जुड़े हुए हैं। अफ्रीका में फॉर एग्जाम्पल आप देखते हो कॉपर माइंस है, डायमंड माइंस है, तो कुछ माइनिंग सेटलर्स भी वहां पर मिलते हैं। अब ऑल्दो यहाँ पे डेजर्ट्स हैं, फिर भी कुछ रीजन्स में सेटल्ड कल्टिवेटर्स भी मिलते हैं। अब कैसे मिलते हैं? फॉर एग्जाम्पल अफ्रीका है, राइट। अब आपको पता है वहां पे नाइल रिवर एग्जिस्ट कर रही है इस डेजर्ट के पास। अब इनिशियली क्या हुआ था, लोगों ने इन रिवर्स पे डैम्स बना के पानी स्टोर करना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से इन रीजन्स में एग्रीकल्चर जो है कहीं कहीं पर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, और जहां जहां बढ़ा वहां पे सेटल्ड कल्टिवेटर्स भी मिलते हैं। तो कुछ ये जो डेटा था आपके लिए कंसोलिडेट किया है, आप इसको ज़रूर पढ़ें। आई होप कि कुछ नया सीखा है आपने। uh, इसी तरह से जो है हम इस कोर्स को आगे बढ़ाते रहेंगे। बिफोर I गो जो है uh, हम हमेशा अपने करंट अफेयर्स प्रोग्राम की बात करते हैं। Very very detailed program, one of the most detailed programs available in the entire UPSC preparation, right. बहुत ज़्यादा डिटेल में करंट अफेयर्स है, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स बात करते हैं, हर एक न्यूज़ प्रीलिम्स और करंट अफेयर्स को डिस्कस करते हैं, अगर पीवाईक्यूज हैं वो भी डिस्कस होते हैं। मंथली आपको सब्जेक्ट वाइज कंपाइलेशंस भी प्रोवाइड होती हैं, तो बहुत होलिस्टिक प्रिपरेशन कर सकते हैं आप अगले मेंस तक के लिए। कंप्लीट हैंड होल्डिंग है दोस्तों, आप ज़रूर इस कोर्स का पार्ट बने और एक बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस है, राइट। तो कहीं ना कहीं इससे जो आपको बेनिफिट होगा अपने एग्जाम में वो अनपैरेलल्ड है। तो आप हमारे नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, इसकी डिटेल्स पता कर सकते हैं। That was all for the day. I hope हमने कुछ नया सीखा है। हर हफ्ते यही कोशिश करते हैं कि कुछ जो है हम कंट्रीब्यूट करवाएं आपकी प्रिपरेशन में। That was all for the day. All the best दोस्तों, बाय बाय।